वैसे हम देखते हैं कि राहुल वैद्या को विकेंड के बार पर ज्यादा जटके नहीं देखने पड़ते हैं सल्मान घंक कईना कईना कई उनकी बातों से सहमत कर जाते हैं ज्यादा तर तर्थайम और उन्हें कच खास टॉचर नहीं होना पर ता लेकिन इस बार वह रहुवाने वाला है अलांकि इस बार भी सलमान खान को बहुत बड़ी फटकार तो नहीं लेकिन अच्छा से फटकार लगाने बाले हैं अब आप सोच रहेंगे भी राहूल ने ऐसा क्या करती है कुछ बाते राहूल वैद्या ने ऐसी की है जिन से सलमान खान को लगा कि उन्हें थोड़ी सी डारेक्शन देनी की जरूरत है अब आपको उता कि घर के अंदर कैप्टैन से टास चल रहा था राहूल वैद्या भी उसका बार थे सब ने सोचा कि राहूल वैद्या खुद को सपोर्ट करेंगे यानि कि कैप्टैन बनेगे अगर ना हो सके का मैं भी बताओ कि आप ने खुद को तो कैप्टैन नहीं बनाये ही नहीं लेकिन आपके दोस्ते उनको भी नहीं और सिद्या अली गोनी को जो है क्या ना लगए और आपने पिलकुल ही छोड़ दिया कि मैंने captain बनना ही नहीं है और आपने पूरा का पूरा support दे दिया तो सलमान खान कहाते हैं कि रहुल आपने captain's task में खुद के लिए stand क्यों नहीं लिया और बाकी घरवालों को भी बोला कि आप सब ने क्यों तो आप सबने क्यों इस तरह से captain's task के लिए give up कर दिया और जो है क्या जवाब देते हैं क्योंकि इतना हमें पता है कि कोई उनके best friend नहीं है नंबर बात नंबर टू कि ऐसा भी नहीं है कि अलिगोनी नंबर पहले से घर के अंदर है है और बहुत जरूरी है यहां पर अच्छा रहेगा को आशड़खालं क्या रहेगा और इतना जुँक्र कुर को देखे करली की अच्छे दोस्तव बन सकते हम आसके लिए काम हीं अपने लेलें涍ा लेकिन देखते और इस समय तोड़ी डाउन होई है बहुत अच्छा वो कहल रहे थे सब के फिवरेट थे वह लेकिन थोड़ी डाउन होई मुझे लगता है वह अप करनी के भी जरूर था और सलमान खान जब समझाएंगे कहीं नहीं बहुत जल्द अच्छे से वह फिर से अपनी गेम में आ जाएंग और स्थी में ऑमान होई है लगफ लगता हैbahn जाएंगे लेकिन नहीं एた है भी एल्द लोगता है बहुत शोग्यों है लचण हो कहीं हैम मुदा है बहुत वहूट कि बहुत कहला बहुत मुपते हैं जा लाएंग से बहुत कहों हम और